गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हम लोग हीटर के ऊपर बात करेंगे। ये एच यूनिट है, इसका हीटर 48 किलो वाट का है, 69.3 एम्पेयर है, रेटेड एम्पेयर इसका, एयर फ्लो स्विच है इसका, सेफ्टी डिवाइस है। तो ये हीटर में कंप्लेन ये था, जो कंप्लेन ये था कि हीटर दो मिनट तीन मिनट चलता है, बाद में वो कट ऑफ कर जाता है, ट्रिप कर जाता है। तो ये वायर देखिए येलो वाला, इसको हम लोग इसको ना डायरेक्ट किए हैं टेस्टिंग के लिए, चेक करने के लिए, परमानेंटली नहीं किए, सिर्फ टेस्टिंग के लिए। तो येलो वाला का जो कलर है वो पीछे में जो ब्लैक कलर का जो पेपर दिख रहा है आपको, वो स्विच है, वो एच टी है, ओवर हीट थर्मोस्टेट है वो। तो वो सीरीज कनेक्शन रहता है, पावर पास करता है सिर्फ वो सीरीज कनेक्शन वो देखिए पीछे में, तो पावर पास करता है। तो जब उसमें से वो पावर कभी दो मिनट के बाद नहीं दे रहा है, तो हीटर में स्पेशली AHU की हम बात कर रहे हैं, नॉर्मल हीटर में नहीं आता है, लेकिन स्पेशली बड़े यूनिटों में ये आता है, ओ एच टी आता है, वो ओवर हीट थर्मोस्टेट आता है। तो वो दो तीन मिनट के बाद कंटिन्यूटी नहीं दे रहा, जिसकी वजह से हीटर स्टॉप हो जा रहा और नहीं चल रहा है। ये एयर फ्लो स्विच है, एयर फ्लो स्विच, और इसमें भी सेम है, जब फ्लो आता है तो कंटिन्यूटी देता है, हीटर चलेगा, फ्लो स्टॉप होगा तो हीटर स्टॉप हो जाएगा, कंटिन्यूटी नहीं देना चाहिए। तरीका यही है, पाइप के थ्रू ब्लोअर से उसको हवा आता है वो एयर फ्लो स्विच में। तो जब एयर फ्लो, नाम ही है उसका एयर फ्लो स्विच, जब फ्लो आएगा तब वो चलेगा, जब फ्लो स्टॉप होगा तो फिर वो स्टॉप होगा। तो कंप्लेन ये था कि हर दो तीन मिनट के बाद हीटर स्टॉप हो जाता है और फिर नहीं चलता है। ये पूरा इसका डिस्क्रिप्शन मौजूद है इसका यूनिट के नेम प्लेट पर। तो बाद में हम लोगों ने इसको टेस्टिंग करने के लिए, तो AHU में दो सेफ्टी डिवाइस आते हैं स्पेशली, बहुत दो जो मेन इसके जो हैं, एक एयर फ्लो स्विच है और दूसरा वो एच टी है। तो ओ एच टी और एयर फ्लो स्विच, तो एयर फ्लो स्विच कभी भी किसी बाई चांस अगर आपका ब्लोअर स्टॉप हुआ, ब्लोअर का बेल्ट टूटा, तो आपका फ्लो स्टॉप होगा, हीटर स्टॉप हो जाना चाहिए, रुक जाना चाहिए। दो, और दूसरा ओ एच टी किसी भी कारण अगर बाई चांस कोई भी प्रॉब्लम हुआ तो ये होना चाहिए, लेकिन यहाँ सब नॉर्मल होने के बावजूद भी वो, वो पावर स्टॉप कर रहा है, आगे नहीं जाने दे रहा है, तो मतलब वो ख़राब है इसके लिए। तो इसीलिए हम उसको टेस्टिंग के लिए डायरेक्ट किए ताकि चेक करें हीटर सही है कि नहीं है, एम्पेयर सही है कि नहीं है, किस वजह से वो ऐसा किया। तो सब नॉर्मल था, उसके बिना मतलब होता ना वो ख़राब हो गया था, इस वजह से वैसा हो रहा है। तो एयर फ्लो स्विच जब काम नहीं करेगा या ओ एच टी काम नहीं करेगा, दो सेफ्टी डिवाइस हैं, तो ये आपका वो स्टॉप हो जाएगा। फ्लो किसी भी कारण रुका, फ्लो अगर रुका तो वो स्टॉप होगा, फ्लो में ब्लोअर आपका बेल्ट टूट गया है और भी कुछ है, तो ये हाँ ये देखिए, तो ये हम लोग डायरेक्ट किए इसको, चेक करने तो ये प्रॉब्लम मिला था, तो मैंने कहा इसको शेयर करते हैं वीडियो को। कुछ लोगों ने कहा था कि AHU का हीटर के ऊपर डालने के लिए, तो इसमें और कुछ भी नहीं है, सिर्फ दो ईजी है। कभी भी प्रॉब्लम है तो एयर फ्लो स्विच का कंटिन्यूटी चेक किया और इसका कंटिन्यूटी चेक कीजिए। अगर इसमें कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है तो इसका प्रॉब्लम। और वहाँ पर वो देखिए वो वाला ब्राउन वाला होता है ओ एच टी में, वो ब्राउन एक बटन है, वो रीसेट बटन है, तो उसको रीसेट भी कर सकते हैं। तो रीसेट करके भी उसको आप उसको चेक कर सकते हैं। रीसेट करने से वो कंटिन्यूटी बताने लगता है। कभी कभी वो ट्रिप हो सकता है, कुछ भी लूज कनेक्शन या शॉर्ट कुछ होने से हो सकता है कि वो कंटिन्यूटी स्टॉप हो गया हो, लेकिन हम लोग रीसेट किए फिर भी नहीं बताया। तो बस हाँ, इसमें सिर्फ दो ही चीज़ें हैं, एक आपको एयर फ्लो स्विच मिलेगा और दूसरा आपको ये मिलेगा। तो उसको इस तरह से डायरेक्ट करके, और उसमें मैंने बताया कि वो, वो जो ओ एच टी है, वो एच टी, उसमें एक रीसेट बटन आपको क्लियरली दिखेगा। एक में नहीं है, जो पेपर वाला पे नहीं है, दूसरा वाला ओ एच टी पे है। दो टाइप का ओ एच टी है इसमें, दोनों का जो है एक मेन लाइन के कनेक्शन पे है और एक कंट्रोल के कनेक्शन पे है। एक कंट्रोल कनेक्शन पे है, एक मेन लाइन के। तो उसको हम लोग ये करके, ये देखिए यहाँ पर देखिए चल रहा है, इसका एम्पेयर 22 है, टोटल आपका वही 67 तक आता है, रेटेड आपका 69 है ये। उसको हम वहाँ देखिए 21, 21। तो कभी भी इस तरह के AHU में प्रॉब्लम है तो कुछ ज़्यादा इसमें कुछ मसला होता नहीं, सिर्फ वही मैंने कहा दो ही चीज़ें, एयर फ्लो स्विच और ये है। तो अभी उसको हम लोग उसको चेंज कर दिए हैं, उसको चेंज किए, एक दो और ये तीन ख़राब था, तीन ख़राब था, और वहाँ देखिए उसको चार यानी कि, लेकिन वो सबको दिखाई ये ओ एच टी करके। बस यहाँ तक ये वीडियो है, बस यही है। ओके, वीडियो अच्छा लगा तो आप उसको लाइक कीजिए और अच्छा नहीं लगा तो।
Subscribe करो और घंटी दबाओ। नोटिफिकेशन आता।